नमस्कार हेलो जिंदिगी में आम सभी दर्शकों का हार देख सौगत है तिपावली का तियोहार निसीख है और तिपावली जब भी आती है तो अक्सर हम लोग अपनी काफी काफी दिनों से तैयारियों में जुट जाते हैं घर की साफ सफाई करनी होती है नया सामान खरीते है घर को सजाने के लिए और भी बहुत सारे काम रहते हैं लेकिन अगर घर को वास्तों के हिसाब से सजाया जाए तो क्या आपको पता है कि उसका कुछ बहतर प्रभाव पड़ सकता है आपकी जिंदिगी पर आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि इस दिपावली आप अपने घर को किस तरीके से सजा सकते हैं कौन सी जगा पर क्या समान रहना चाहिए ताकि आपके लिए उसका positive effect पड़े और आपकी जिंदिगी थोड़ी सी उसमें जिंदिगी में एक सरलता आ जाए तो आए उसके बारे में जानने के लिए अपने आज के महमान का स्वागत करते हैं हमारे साथ है आचारय पंडित रविंद्र शास्त्री जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है शास्त्री जी हमारे कारे क्रम में बहुत-बहुत पहनवाद आपको थैंक्यू जी आचारय जी हम वास्तु की बात कर रहे हैं हम घर को सजाने की बात कर रहे हैं हर कोई चाहता है कि उनका घर बेहत सुन्दर दिखे, खुबसूरत दिखे, तो उसको सजाना चाहते हैं, लेकिन जब वास्तु की बात आती है, तो वास्तु के अनुसार उनके पास कहीं पाउंडेशन आ जाती है, फिर अगर उसे सजाया जाए, तो कि कहां पे क्या चीज रखे जाए, तो सबस ही अच्छा प्रशन है, कारण कि दीपा वली, दीपा वली में वास्तु दीप जलाने का विधान बताया गया, कि वास्तु दीप जलाने से सुक सांती और सफलता के लिए वास्तु दीप का बहुत बड़ा महत्तु है, आपने प्रशन किया कि घर को कैसी सजाया जाए, तो हम हम आप जानते हैं कि जैसी दीपावली समीप आती है तो पहले तो हमारे घर की साफ सफाईश प्रारम हो जाती है और कोने कोने से हम कचलों को निकालते हैं और पिंटर आज को बुला करके घर को रगों से पुताई से डिस्टेंपर से कलर से घर को अच्छा पहले हम बनाते हैं गर उसके लाइक बने सजाने लाइक बने तो पहले हम पुरा घर के मेंटेनेंस जो होता है जो इंटेर्नल मेंटेनस होता है घर के अंदर रूम को ठीक करना है हाल को ठीक करना है किचन को ठीक करना है बेडरूम को ठीक करना है और आए हुए जो हमारे महिमान होंगे उनके लिए जो गेश्ट रूम होगा उसको ठीक करना है तो ये मन में एक हलचल आ जाती है कि हमको कैसे ठीक करके कैसे हमको अच्छा बनाना है ये मन में हर घर के माली को ह ही हो जाता है कि हमारे घर में फ़साफ सपाई अच्छा अच्छी आपने घर को सचजित करना चाहता है अच्छा से चाहता है तो इसका बेदिक जो बिधान है वहाँत ही सुंदर है भॉत साराल है क्योंकि इस जो हमारा उत्तर दिशा जो होता है उत्तर दिशा में विक्सित करते हैं इसके लिए आपको घर का उत्तर दिशा को विक्सित करना होता है क्योंकि उत्तर दिशा जो है कैरियर उत्तर दिशा से देखा जाता है मतलब अच्छा करियर अगर चाहिए तो उत्तर दिशा को ठीक से हमें सजाना सबारना होगा हाँ उत्तर से ब्युसाय और धन व्रिधी भी देखते हैं हम जब भी घर के सभी सजेश्चियों को करियर में परसानी होती देखी जाती है बच्चों के केरियर और डिपार्टमेंटल प्रमोशन को उत्तर दिशा से ही मापा जाता है उत्तर दिशा का तत्व जलतत्व है इसलिए जलतत्व से संबंधित कोई भी वस्तू उत्तर दिशा में रखने से उत्तर दिशा विक्षित हो जाता है उत्तर दिशा का स्वामी कुवेर जी है जी तो कुवेर यंत्र की स्थापना उत्तर दिशा में करने से लाब मिलता है लाब दायक होता है लाब दायक माना जाता है जी मेटल से जल बनता है इसलिए मेटल से बनी होई वस्तू उत्तर दिशा में रखने से भी उत्तर दिशा बिक्सित होता है जैसे एकोरियम कच्छवा और मचली को भी उत्तर दिशा में रखकर अपने करियर में बिद्धी कर सकते हैं अपने घर को अच्छा सजिद बना सकते हैं अब तbane बात ही कि हमको घरको घर में सदाने का मुक्य द्वार है जो का स्वामी है उदारन के जो ग्रीश स्वामी है मन में निसके जीवन में मं में पिचार आता है कि मुझे कों सा कलर पसंद है तो वह इंटर्नल ऐ सके कलर जो है उसके जोतिस के हिसाब से वास्तु के हिसाब से उसके मन में आती है बात लेकिन मैं कहता हूं माली जी इसको नहीं मालूम है तो बैक्ति को जो हमारा जो गृप मने जो जैसी हम अपने इंटर करते हैं अपने जो में हमारा जो दर्वाजा होता है बाहर से जो हम अंद कभए का दोनों तरव रखते हैं तो लक्षमी का बहुत बड़ा स्वागद मना जाता है लेकिन हम रंगोली के द्वारा और कि रंगोली हम बनाते हैं रंगोली के साथ आज कल कलर में कागज वी आते हैं उसके बड़े-बड़े द्लिया अच्छे पेशन रूप में उसकों बनाते हैं और उदारंगले रंगोली भी यह अपने पास बजार से लेना है तो आप आठे का प्रयोग कर सकती है हल्दी का प्रयोग कर सकती है और आपका जो महावरूल लगाते ना पैर में उसका प्रयोग कर सकती है और लाल मिर्ची मिर्ची को प्रयोग करके हम रंगोली अच्छा बनाए सकता है मतलब मतलब हाटा ली और रापका लाल मिर्ची इस्के लौली अच्छी हां हाउagi बनाने से आपका साथ्यों के तो यहां पर मैं यही बताना चाहता हूं कि घर को सजाने का जो है हमको उत्तर दिसा सब्सक्राइब चाहिए कि उत्तर दिशा में हम को भूत दिशा से हमको दीप का महत्तो बताया गया दीपक का पुवेर जी है वहाँ पर तो उत्तर दिशा को छोड़ कर दिशा को सजाने का आप जो है जैसे है यह कलर में पिंग कलर है है अटाल है इन प्रेरों का प्रयोग करके हम जो यह बना सकते हैं इन कलरों का प्रयोग siet कर सकते हैं न यहां पे वह है कि हमको पहले देखना होता है कि हम हमारा जो बैठ्ठक का कलर कईसा होना चाहिए घर में हम बैठ्ठक को बहुत सुन्दर बनाना चाहिए क्योंकि हमारे बैठ्ठक में ही बाहरी अगंतुक आते हैं और PevALL स्वहीं से होता है तो हमारा की जब दवार जो के अनुसार होगा तो वो जो है उसको बैठने ही में अच्छा लगेगा और वहां पर आए हुए अतिती जो होते हैं वो हमारे देव देश रूप होते हैं लेकिन मैं इसके अध्यात्नी कार्ण बताना जाता हूं मैं मापको कि दीपा वाली में वास्तु दीप जलाएं मैं यह जानती हैं कि वास्तु दीप का बहुत अच्छा बहुत अच्छा मॉरल है बहुत सुन्दर दिखता है और बहुत अध्यात्मिक उसका लाब भी है क्योंकि आप देख रहे हैं कि एक कांच या चिने मिट्टी का कटोरा लेने लगवग 5-6 इंच का होता है और सुन्दर कटो और गूसके आधे से अधिक उसमें पानी बहुत दें कांच की गोटि रहे होती हैं इस ने जो बच्छे लोग क्षैने में बच्छे किंधने सबार्वराइन कांच कंचे जो होते हैं कांच कोषू फसको बीजी ने में डाल देंे आफ़ कुछ पथर भी इसमें डाल दें पर और अंत में गुलाब का फूल का जो पत्ते होते हैं जी गुलाब फूल की कुछ पंखुडियां भी इसी पानी में डाल करके घर के इसान या उत्तर पूर दिशा में दीपक सुर्यास्त के बाद पजलित किया जाता है तो इस दीपक पजलित करने से ब्रह्मांड की सकरात्मक उर्जा का आवहान होता है अच्छा में नौर्थीस्ट दिशा में हमको यह रख लेना है एक बरतन में पानी लेना है साथ में कांच के वह कंचे डाल देने हैं कुछ रंग बिरंगे उसमें पत्थर डाल देने हैं गुलाब की पत्तियां और उसको वहां रखके दीप्रज् सब्सक्राइब कर जाएं हैं वह आगर के इस दीप में समाइथ हो जी और क्योंकि हर यदि मालीजे कि हर घर में इसान कॉंड या उत्तर दिशा में उनको सुद्धा नहीं हो रही रखने के लिए तो पूर्व में इसे रखने से भी चल सकता है पूर्व दिसा में भी रख सकते हैं बैखल्थि की स्थान के रूप में आप उसे पूर्व दिसा में भी रख सकते हैं जी और उसके वाद हमको प्र fund न करना इस दीपक से कि जो हमारा । हमारा सरीर है जिन पांच तत्तों का संतुलन इन दीपक के द्वारा हमारे घर परिवार में कायम रहता है और इसी सामानजस्ट से जीवन में नकारात्मक दूर होकर सकरात्मक बनी रहती है ऐसा मन में विचार करके दीपक सामने हाथ जोड़के प्राफना करना चाहिए क्योंकि आप जानती है कि छित जल पावक गगन समीरा पंच तत्वे पांच तत्वों से हमारा सरीर का नेमाड हुआ है और उसी पांच तत्वों को हम ब्रंभान से आवाहन करते हैं उस दीपक के म दूर करता है और शकरात्मक उर्जा हमको देता है जो हमारे सांती पूर्ण सुखी वा संब्रिद्धी जीवन में मददगार सावित होता है जी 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 प्रद्दिन सूर्यास्त के बाद यदि ये वास्तू दीपक घर के मेन दर्वाजे के मध इसान पूर्व के मद में रखा जाता है और सोने के पहले इस दीपक ऐसा उसमें घी तिल उसमें डाला जाए कि 5 तत्प्म आपको दस बज्धे सो रहे हैं तो दस बजे पहले हो जाए क्योंकि राद भन नहीं जलना है केवल आपका सूर्य. लेकर के सोने के पहले तक जी और ऐसा करते हैं तो हमारे जो हमारा पांच तत्यों को सकरात्मक उर्जा जो है वासू दीपक के माध्यम से मुझे बिलेगा पंडे जे यहां पर क्यूंकि हम दिपावली के तियोहार पर हम दीप प्रजवलित करते हैं दीपों से अपने घर को सजाते हैं तो यहां एक सवाल मैं आपसे जानना चाहती हूं अक्सर लोगों में इस चीज़ को लेके एक डर रहता है कि जब वो दिये जलाते हैं कि क्या हम इसमें कुछ अंक के हिसाब से हमें दिये जलाने चाहिए या फिर चाहे जितने मर्जी जीत प्रजवलित किये जाए नहीं ऐसा नहीं है बिल्कुल उसका अंक है देखिए दीपावली आप जान रहे हैं कि धन तेरस से हमारा उस्सो इस्टार्ट हो जाता है है कि अ उसके बाद் घंतेरस आपक्समें दो तारीक कMaybe और उसके बाद भी नरति चदुदु का मनाते हैं और यहां से हम धन तेरस से हम श्टार्ट करते हैं मतेड़ाध धन शेश हम इस घंत्रट करें और अधंवनतरी भगवान का प्राक्ट जो है उन्हों ने जो जो हमारे ने निरोगता लिए जो उन्होंने अवस्त दे निर्मार पर साथ उन्हों करते अब करते हैं कि हमारे यह सरीर मिरोध तो ना हो हम म Выलो हो जाएं और हमारे sen करके हम मर अपने पितरों को नरक्च दुद्षी होती है जो हमारे पितर पर जो लोग पर में पितरgre करते हैं फिर हम भवान स्री किष्ण का गोवर्धन पूझा करते हैं जो भवान स्री किष्ण को उठाया था उन्होंने लाश्ट रुगली में उठाने का बहुत बढ़ा महत्त्त है इसको समय मिलेगा जिए बताऊंगा मैं आपको ची तो मेरे कहने आप ने सही प्रश्चन किया हैं कि दीपा वली में जो पूजन हमको करना चाहिए उसका डियाम है देखिए धीपा क्वली में हमको जो धीपक ज्लाना चाहिए वह जो है अमवस्या के पुज़ने जो तेरा दिया है वो दिया हमको तेरा दिया अलग से जलानी चाहिए अच्छा वो तेरा दियों को हम रखते कहां पे हैं जैसे तेरा दियों को हमने जलाया लच्छमी को हमने अरपन कर दिया और उस दिया में हमको जिसे आपका धान की जो लाई होती है उसके दीपक के अंदर डाला जाता है और दीप मालिका से हम प्रात्ना करते हैं कि हमारा अंधिकार को दूर करें प्रकास को हमारे मन में हमारे परिवार में हमारे घर में प्रकास दें अंधिकार निवार्ण करें और प्रकास हमारे घर में निवास करें यह हम दीपक से प्रात्ना कर मेन में यह हर मने गरव स्थ को 31 जिया में क्या होता है कि आपको प्रजुलीट करने के बाद आपको रसोई में रखना है आपको हाल में भी रखना ए घर के बाहर वह रखना है आपको कुल देवताओं को भी देना है उसी तीपक में सब को देना होता है जी तो इसलिए जगा होती है दिपावली के दिन शायद लोग उसको वहां पर दिये या वहां रोशनी नहीं रखते जो हमारा बातरूम होता है तो क्या बातरूम में भी रोश्टी रखनी चाहिए कि दिया रखना चाहिए क्योंकि यहां पर बताया गया है कि हम जब दीब को हम आवान करते हैं तो आप हम इसकि रूप में निवाज करिए दीप का जो शुरूब है वो 49 परकार की दीपक होते हैं तो हम जो आवाहां जो करते हैं दीप मालिका जो हम 13 दिया जो ज़लाते हैं तेरा दिया में वह बाथ्रूम में अधी का विधान बताएगर इसको और जगह होती इस जगह में रखना होता है और केवाल जो शीट के उपर नहीं रखना है आपको उसके अंदर आप कहीं भी माने उसको सुरचित जगा में आप उसको रखिए ग्युस्ता करके लेकिन आप रख सकते हैं ऐसा नहीं है कि आप बातरूम में दीपक नहीं रख सकते हैं अगर कहीं घिड़ники है तो उस घिड़की पर रख सकते हैं यह अगर व शेल्फ लग lay तो भाहँन पर यह हां भू अ कोई रख सकते हैं पंडे जी आप pikतिस दियों की जो बात बता रहे थे तो मैंने पीच में टोप दी तो वो पूरी जाणना चाहेंगे हां 31 मतलब होता है कि 31 जो मुलांग होता है निम्रोला जी किसाब से आपको भी यह मालूम है कि मुलांग चार होता है ठीक है हमारी जो ढेर वहभी चार है हमारा जवु जब से हम जर्म से लेकर हमारी मेश्ट्ध की चार वैस्तायां है माँने हमारे जीवन में जो मोलंग चार है वो मोमॉलाधर कैंने कि इसे चार का जो एकतिस दिया जो है हमारे जर्म سے मरं blending तक का यह मूलंग कि हमको मोक्ष्पराप्त करना है तो हमको चार का अभ्रमन करना पड़ेगा और हम को जो भी हमको हमारे जीवन में जितनी वी सुभ चीज़े हैं उस चार से ही मुझे सक्ति मिलती है इसलिए मुलांग चार ही करते दियल प्रज्वित करना चाहिए अब पंडे यहां पर क्या होता है दिपावली के लिए जब हम तैयारी करते हैं तो अक्सर हम लोग पेंटिंग मूर्तियां कुछ उनकी फोटो हम ऐसी चीज़े खरीते हैं तो अब घर में उनको किस स्थान पर रखा जाए किस स्थान पर सजाया जाए उससे संबंतित जानकारी हम आपसे चाहेंगे कि माल लीजे हमने अगर भगवान की कोई पेंटि कोई फोटो ली है या हमने भगवान की कोई मूर्ति खरीदी है तो उसको घर के किस स्थान में रखना चाहे है यह बाद सही है खाय कोई भगवान की जो मूर्टी होते हैं गर के जैसे अपर जिसे हम क्या होता है कि हम आप पहले तो भागवान अपना जो घर होता है वहां पर एक गान। हुआ है ओप इसको अपने अभी। होगा सकते हैं हुगा सकते में कहीं कोई नहीं है हुगट जैसे कुछ लोग होते हैं वह अपने घर की एंट्रेंस पे गनपती की मूर्ती रखते हैं या गनपती की पेंटिंग लगा देते हैं तो क्या वह एंट्रेंस पे गनपती रखना शुब माना जाता है यहां देखिए जैसे हम इंटेंस में गणजी लगाते हैं तो आने वाले बेटि के लिए वो गड़े जी के दिश्टी है वो काम आती है तो हमारे जो आगंतुक हमारे महिमान है आने वालों के लिए है ना कि अपने लिए नहीं है वो कि यर्ड हम को अपने घर की दिष्टी चिमाना करना है तो वास्तु में एadece हमगर की तरह उमकुदम को लिए यह यागने स्वामी ध्यादन्वक होता है तो इसको भी काम आएगी और को भी सक्क्ति काम आती एक कि हमारे योड़ियों घया होती है कि लिख सोती है तो इसको दूर कर देती हैं और सबस्दों नहीं होटीorsa of आयब कि दो और पाटब करते हैं ernाぎ अहर कुछ पेइंटिंक को लेके a में अबॉइट करना चाहिए घर में लाने से चर्ट कि में आज हैं आध देखेंगे ताज मा लोग लगा रहें हैं अपने घर है प्ताज माव्र realtà की जो है महा भारत की जो भूंगे करता हुआ है घर नहीं होना चाहिए और रब देवी देवी का जो बिल जो विभत्ष रूप है रोद्र रूप है वह फोटो कभी भी घर के अंदर नहीं लगाना चाहिए और पैंटिंग में आपने कहा कि वही पैंटिंग में हमको हमारी जो करुन रस है हमारे विचारों के जो विभस रस है हमारे उपलब्दियों का जो बनती है कि हमारे जीवान में हम क्या क्या उपलब्दी हमने किया है और हमको उस परमातमा की सर्ण रचना की पेंटिंग घर में लगाना चाहिए ना कि कोई डूबली के पेंटिंग किसे ने आग से जो चीज जो अर्जा है वो शरी को इफिट करता है इसलिए हम देश करते हैं तो हमको किसी भरा होगा तील का नदी का या ऐसे पैंटिंग को बनानी चाहिए और ऐसे घर में लगाने चाहिए जिसमें कि आपके घर में हर्याली हो समुद्द्र के जैसे आपका घर है हो और किसी प्राग की आगो बाधाए ना है जी आपने अभी हर्याली की बात की तो अक्सर लोग घर में एक वो बैंबू का पौधा होता है या तो वो रखते हैं या मनी प्लांट को घर में रखते हैं लोग कुछ बॉंसाइप पौधे होते हैं जिसको घर के भीतर वो लोग तो इनकी दिशा क्या होनी चाहिए किस दिशा में कौन सी चीज रखनी चाहिए ताकि उसका प्रभाव अच्छा पड़े कोई उससे नेगेटिविटी ना आए मनी प्लांड के बारे में अब अच्छा प्रस्ण है मनी प्लांड के बारे में यह बताया गया है कि मनी प्लांड का पेड़ घर में रखना चाहिए गंबले में और यदि गंबले में ही उसको रखने से उसको धूप भी कम मिलती है तो भी त्यार रहता है हरा भरा रहता है और म जो है उस में अपने रोप में लेता है तो मुतना ज्यादा सुभ मांते है अध्यात्मी ग्रूप से और वो सुभ होता भी है माननिक सासद वो उसके अंदर जो उर्जा होती है बहुत असीमित उर्जा होती है जो कि घर के उपलब्धी में और घर के लक्षिमी में विसेस इंटर्नल वो सहयोग करता है फायदा करता है तो इस पौधा को जरूर घर मे उत्तर या पूर्व की दिशा में उसको लगाना चाहिए और यदि मानने जिए कि वो दिशा अपने वास नहीं मिलती है तो दक्षिन दिशा से उत्तर की तरफ उसको घुमा देना चाहिए जो कोई दिक्क अपने बहुत बहुत शुक्रे आपका पंडे जी हमारे साथ कि दावली के समय पर वो सजावट करते हैं बिल्कुल आप से प्रस्न की आपने जो है यह चाहता हूं कि आप सभी भक्त जनों से आप सभी बहुत जनों को धन तेरस और नरक चद्धूदसि दीपावली और नरक चद्धूदसि और आपका दीपावली भाई दूज अब ही भक्त जनों को ये सुचित करते हुए हर्स हो रहा है कि आप अपनी दिपावली की तैयरी अपने मन से आप कर रहे हैं और अपने अच्छे बिचारों से आप दिपावली की तैयरी करें घर को सापसफाई के साथ साथ परिवार में सामंजस बना करके माता पिता पुत्र भाई बहन ये सब जो है एक साथ चर्चा करके कि घर को कितना अच्छा बनाया जाए उसी धन से सब लोग थोड़ा थोड़ा सहयोग दे करके अपने घर को एक अच्छा सुसजित बनाए और उसके बनाने के साथ साथ जो है आप जितना ज़्यादा उसमें अध्यात्मिक दि दिपा वली की तैयारी में आप सभी लग जाएं और फटाके भी ठोड़े और फटाके साथ साथ आप भाई बंधू कुटुम्ब परिवार रिष्थेदारों को अपने मित्त जनों को अपने फ्रैंड सरकल में इको फ्रैंडली दिपा वली मनाएं यही हमारी संदेश है और शास्त्री जी हमारी तरफ से हमारी टीम की तरफ से आपको भी इन सभी त्योहारों की दिपाबली के पर्व की धेरो शुब कामनाई नवल्सकार तो हेलो जिन्देगी में तर्शकों आज इतना ही आपको हम अपनी तरफ से आपको भी हम शुब कामनाई देते हैं कि आपके ये जाजजट नवस्गार